Hello everyone, welcome back to the channel. आज हम एक Indonesian horror film Siksa Neraka के बारे में बात करेंगे, जो कि साल 2024 में रिलीज़ हुई थी। ये कहानी है चार siblings की, जो कि अचानक से मिसिंग हो जाते हैं और एक अलग ही दुनिया में पहुंच जाते हैं, जहां उनके साथ क्या होता है वही हम आज की वीडियो में जानेंगे। तो मूवी की शुरुआत एक फ्यूनरल से होती है, जिसमें हम सियाखिर नाम के एक आदमी को देख पाते हैं, जो वहां जाकर सबसे बातें करने लगता है और तब उनकी बातों से हमें पता चलता है कि सियाखिर असल में एक प्रीस्ट था और गांव के सभी लोग उसको बहुत ज़्यादा माना करते थे। यह फ्यूनरल एक लड़की की थी, साथ ही वहाँ पर सियाखिर भी अपने परिवार के साथ उस घर में आया था, जहाँ हम सियाखिर की दो बेटियों को देख पाते हैं, जिसमें से एक का नाम टियास था। अब जब फ्यूनरल की रस्म चालू होती है तो हम टियास को देखते हैं, जिसको अजीब सी आवाज़ें आनी चालू हो गई थी। तब वो उन आवाज़ों का पीछा करते हुए उसी लड़की के रूम में पहुंच जाती है जिसका फ्यूनरल अभी चल रहा था, और अब उस रूम में उसे दिखाई देता है कि असल में उस लड़की की आत्मा वही थी जिसको असल में नर्क में टॉर्चर किया जा रहा था, और अब चल रहे रिचुअल्स की वजह से टियास को वो आत्मा दिख रही थी। तब उस आत्मा को देखकर टियास बहुत ज़्यादा डर जाती है और इस बारे में जाकर सबको बता देती है। और जब इस बारे में उस लड़की के माँ-बाप को पता चलता है कि उनकी बेटी नर्क में है तो वो रोने लगते हैं, पर क्योंकि वो भगवान के फैसले के खिलाफ कुछ नहीं कर सकते थे, इसीलिए सियाखिर उन्हें समझाता है और वो लोग शांत हो जाते हैं। अब वहाँ से जब सियाखिर अपने घर में पहुँचता है तो वहाँ हम सियाखिर और उसकी पूरी फैमिली को देख पाते हैं, जिसमें उसकी बीवी रिका के अलावा चार बच्चे और थे, जिसमें से दो बेटियां थीं, टियास और अज़ीज़ा, और दो बेटे थे, सैले और फजर। अब वहाँ से सीन कुछ साल आगे आता है, जहाँ टियास कुछ छुपाते हुए अपनी मॉम रिका के पास पहुँचती है और उनसे धीरे से बात करते हुए अपनी टेस्ट पेपर दिखाती है, जिसमें वो फेल हो गई थी। और क्योंकि वो जानती थी कि इस बारे में अगर सियाखिर को पता चलेगा तो वो टियास को मारेगा, इसीलिए टियास रिका से इस बारे में सियाखिर को ना बताने को बोलती है, जिस पर रिका भी मान गई थी। पर तभी वहाँ पर सैले पहुँच जाता है, जो अब शहर से बाहर काम करता था। साथ ही उसे उस काम के बहुत सारे पैसे भी मिलते थे। अब उसको घर में देखकर सब बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। साथ ही सैले अपने बाकी भाई बहनों को गाइड भी करने की कोशिश करने लगता है कि उन्हें लाइफ में क्या करना चाहिए और क्या नहीं, जो देखकर सियाकिर बहुत ज़्यादा ही खुश हुआ था। साथ ही वहाँ पर सैले सबके लिए गिफ्ट भी लाया था, जो देखकर सब उसके और ज़्यादा तारीफ़ करने लगते हैं।
लेकिन जब टियाज अपने गिफ्ट ले रही थी तभी सियाकिर के सामने उसका टेस्ट पेपर गिर जाता है, जो देखने के बाद सियाकिर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, क्योंकि वो शुरू से ही टियाज और अपने बाकी बच्चों को समझाता रहता है कि उन्हें झूठ बोलने या गलत काम करना नहीं चाहिए, पर क्योंकि आज रिका और टियाज दोनों ने ही उससे झूठ बोला था, इसीलिए वो रिका पर गुस्सा करता है। साथ ही उसने टियाज को झूठ बोलने की वजह पर मारा भी था। पर टियाज अपने मिस्टेक को एक्सेप्ट करती है और अब रात में जब सब सही से बैठकर बात करते हैं तभी अचानक से अज़ीज़ा के एक दोस्त के घर से कॉल आता है जिसने कर लिया था, जो जानने के बाद सब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। पर अज़ीज़ा जिसकी वो लड़की दोस्त थी उसको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, वो बस अपने काम में लगी रहती है, जो देखने के बाद सब बहुत ज़्यादा शौक थे। पर अभी उसको कोई कुछ नहीं कहता, लेकिन अभी तक किसी को समझ नहीं आ रहा था कि इतनी छोटी सी लड़की ने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया। तब रिका और सियाखिर उस लड़की के घर जाने के लिए निकल जाते हैं। तब वो लोग चाहते हैं कि उनके बच्चे भी उनके साथ चलें, लेकिन वहाँ पर सैले मना कर देता है क्योंकि उसे घर पर कुछ काम था, जो जानकर रिका उसे बाकी भाई और बहनों का भी ध्यान रखने को बोलकर खुद सियाकिर के साथ उस लड़की के घर चली जाती है। जिनके जाने के बाद हम सैले और फजर को देख पाते हैं जो एक दूसरे से बातें कर रहे थे क्योंकि उन्हें कहीं पर जाना था। तभी वहाँ अज़ीज़ा और टियाज भी पहुँच जाते हैं और तब उन लोगों की बातों से हमें और टियाज को ये बात मालूम चलती है कि असल में अज़ीज़ा का आज एक सिंगिंग कंपटीशन है जिसके लिए उसने बहुत पहले अप्लाई किया था, जिसमें वो फाइनल में भी पहुंच गई थी और आज उसका फाइनल परफॉर्मेंस था। पर क्योंकि वो दूसरे गांव में था इसीलिए अज़ीज़ा और सैले तो पहले से ही चाहते थे कि रिका और सियाकिर घर से चले जाए, और क्योंकि उसी टाइम पर उन्हें अज़ीज़ा की दोस्त की सुसाइड की वजह से जाना पड़ रहा था, तो सैले ने डिसाइड किया कि वो उनके जाने के बाद बाकी सभी के साथ अज़ीज़ा को लेकर दूसरे गांव में जाएगा जहां पर उनका कंपटीशन होने वाला था। अब सब इस बारे में टियाज को पता चलता है तो वो सबको ऐसे करने से मना करने लगती है, क्योंकि उसके हिसाब से माँ बाप की मर्ज़ी के बिना कुछ भी करना पाप था। और टियाज की ऐसी सोच इसीलिए थी क्योंकि उसने जो भी बचपन में देखा था उसके बाद वो कुछ भी गलत काम करने से पहले दस बार सोचती थी। पर अभी के टाइम पर टियाज की बात कोई नहीं मानता और वो लोग उसे भी किसी तरह से कन्विंस कर लेते हैं कि वो भी उनके साथ चले और वो लोग सियाखिर और रिका के घर वापस आने से पहले वापस आ जाएंगे। अब वैसे टियाज ऐसा करना तो नहीं चाहती थी, पर क्योंकि अगर वो नहीं जाती तो उसे अकेले घर में रुकना पड़ता, इसीलिए वो डरते हुए उन सबके साथ जाने के लिए मान जाती है।
अब थोड़ी देर बाद हम देख पाते हैं कि वो चारों दूसरे गांव जाने के लिए निकल चुके थे, पर जब वो रास्ते में बातें करते हुए आगे जा रहे थे तभी अचानक से मौसम खराब होने लगता है, लेकिन तभी भी वो आगे बढ़ते रहते हैं। तब सैले उन्हें छोटे वाले रास्ते से लेकर जा रहा था जो कि नदी के ऊपर से होकर जाता था। तभी अचानक से ही उनकी मुलाकात हरजो से होती है जो कि उनके ही गांव में रहता था, पर क्योंकि उन्हें सही से दिखाई नहीं देता था इसीलिए कोई इंसान उन्हें उनके घर लेकर जा रहा था। लेकिन हरजो को देखने के बाद सैले बहुत ज़्यादा डर गया था। साथ ही उसकी आवाज़ से हरजो भी पहचान जाते हैं कि सामने सियाकिर के बच्चे हैं, और क्योंकि वो रास्ता दूसरे गांव में ही जाता था इसीलिए वो समझ जाता है कि वो सब गांव के बाहर जा रहे हैं। तब वो उन्हें बताता है कि वो इस रास्ते में से ना जाए क्योंकि अभी बारिश का मौसम हो रहा था और अगर बारिश हो जाती तो नदी का बहाव बढ़ जाता। पर अभी के टाइम पर वो चारों उसकी बात नहीं मानते और वहाँ से आगे की तरफ जाने लगते हैं। पर जब वो लोग नदी के पास पहुँचते हैं तब वहाँ पर नदी का बहाव बहुत ज़्यादा ही तेज़ हो जाता है और वो चारों ही नदी में बह गए थे। वही अब हम उन लोगों के पेरेंट्स को देख पाते हैं जिन्हें अभी तक अपने बच्चों के बारे में कोई भी खबर नहीं थी, पर उन्हें अपने आप ही लगने लगता है कि उनके बच्चों के ऊपर कोई मुसीबत तो ज़रूर आई है। इसीलिए वो जल्दी से अजेज़ा के फ्रेंड के फ्यूनरल को निपटा कर अपने घर में पहुंचते हैं, जहां उनके बच्चे मौजूद नहीं थे, जो देखकर सियाकिर और रिका दोनों ही बहुत ज़्यादा घबरा गए थे। तब वो जल्दी से अपने बच्चों को ढूंढने को निकल जाते हैं, पर उन्हें कोई भी नहीं मिलता। फिर जब बाकी गांव वालों को भी सियाकिर के बच्चों के बारे में पता चलता है तो हरजो ने उन्हें गांव के बाहर जाते देखा, ये बात भी फैल जाती है, जो जानने के बाद अगले दिन सब सुबह सवेरे सियाकिर के बच्चों को ढूंढने के लिए नदी के पास जाते हैं, जहां उन्हें मरे हुए सैले और फजर की डेड बॉडी मिल गई थी। और ये देखने के बाद सियाकिर बहुत ज़्यादा रो रहा था, पर अभी के टाइम पर वो जैसे तैसे खुद को संभालता है और अपने बेटों की डेड बॉडी को घर वापस लेकर आता है। पर रिका जब अपने बेटों को देखती है तो वो बहुत ज़्यादा रोने लगती है और उसकी समझ नहीं आ रहा था कि उनके साथ ही ऐसा क्यों हुआ। तब हम देखते हैं कि सियाकिर रोते हुए अपने बेटों के लिए कुछ रिचुअल्स परफॉर्म करता है और अपनी बेटियों की डेड बॉडीज मिलने तक का इंतज़ार करने लगता है, क्योंकि सबके फ्यूनरल एक साथ ही होने वाला था। पर वहाँ अभी भी रिका रोए जा रही थी। खैर, वहाँ से सीन आता है सैले के ऊपर, जहाँ हम सैले को देख पाते हैं जो कि एक जलती हुई चट्टान पर मरने के बाद चढ़ रहा था।
वो असल में मरने के बाद अपने कर्मों के कारण नरक में पहुंच गया था। तब वो देखता है उसके अलावा भी वहाँ और भी बुरी आत्माएं मौजूद थी जो आग में जलाए जाने के कारण ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहे थे। और वो सब देखने के बाद सैले बहुत ज़्यादा डर गया था। तब वो वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन हम एक हुड पहने इंसान को देख पाते हैं जो कि सैले को बालों से पकड़कर अपने साथ कहीं खींचकर लेकर जाने लगता है। वो हुडेड मैन सैले को एक पत्थर के पास बिठाता है और उसके बाद एक कैंची की मदद से जीभ को काट देता है। और ये सब होने के बाद सैले बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था। तब वहाँ पर उसको उसके कर्मों के बारे में याद करने को कहा जाता है, जिस कारण से उसके साथ ऐसा हो रहा था। असल में सैले हमेशा ही अपनी मम्मी से बहुत सारे झूठ बोला करता था। साथ ही जब भी उसको नमाज पढ़ने को बोलते थे तब भी सैले उनसे झूठ ही बोला करता था और आज इसीलिए उसके झूठ बोलने की आदत की वजह से उसकी जीभ काटी गई थी। खैर, अब नरक में ही हम फजर को भी देखते हैं जिसके साथ भी सेम हुआ था। तब उसे भी एक पत्थर के पास लाकर बिठा दिया जाता है और उसके बाद उसकी आंखों में गरम-गरम सरिये घुसा दिए जाते हैं, जिससे फजर को बहुत ज़्यादा दर्द होता है और वो चिल्लाने लगता है। पर वहाँ के जल्लादों का तो ये रोज़ का काम था, इसीलिए उन्हें उसके चिल्लाने से कोई भी फर्क नहीं पड़ता। तब हम फजर के पास्ट को भी देख पाते हैं, जहाँ हमें पता चलता है कि असल में फजर भी अपने पेरेंट्स से बहुत ज़्यादा झूठ बोलता था। साथ ही उसकी आंखें इसीलिए फोड़ी गई थी क्योंकि घर पर रहते हुए भी वो ज़्यादातर अडल्ट्स मूवी देखता था, जिसके बारे में सैले को सब पता था, पर उसने इस बारे में किसी को नहीं बताया था। साथ ही हमें उन दोनों की बातों से ये भी पता चलता है कि असल में फजर प्रोस्टिट्यूट्स के पास भी जाता है और उसकी बहुत सारी गर्लफ्रेंड्स भी है, जिसके बारे में उसने किसी को नहीं बताया हुआ था। अब जब वापस से सीन प्रेजेंट में आती है तो हम देखते हैं कि अभी भी सैले और फजर को बार-बार बहुत सारी सजाएं दी जा रही थी, जिसके बाद उन्हें गर्म लावे में फेंक दिया जाता है। वही असली दुनिया में हम देख पाते हैं कि सियाखिर और गांव वालों को अब टियास की बॉडी भी मिल जाती है, जो असल में अभी तक पूरी तरह से नहीं मरी थी, लेकिन बहुत ज़्यादा ही घायल थी। इसीलिए वो लोग तुरंत ही उसको हॉस्पिटल में लेकर आते हैं, जहां उसका इलाज होना चालू हो गया था। लेकिन अभी तक डॉक्टर्स ये नहीं बता पा रहे थे कि टियास जिंदा बच पाएंगी या नहीं।
और ये बात जानने के बाद रिका रोते हुए टियास के पास आती है और उसे जल्दी से जल्दी सही होने के लिए बोलने लगती है। वहीं बाहर हम सियाखिर को देख पाते हैं जो बहुत ज़्यादा रो रहा था और उसकी समझ नहीं आ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए, क्योंकि हमेशा से ही वो सोचता था कि टियास मन से चंचल है और उसके सभी बच्चों में वही सबसे ज़्यादा बेकार है। पर असल में टियास ही ऐसी थी जो सबसे ज़्यादा अच्छी थी और उसके हर बात को बहुत गौर से और ध्यान से सुना करती थी। फिर जब वो इस बारे में हरजो से बात कर रहा था, तब उसको सैले के बारे में भी और चीज़ें पता चलती है, जिसके साथ ही सीन पास्ट में जाता है, जहां हम देख पाते हैं कि असल में सैले किसी भी जगह काम नहीं करता था। वो लोगों को फेक पॉलिसीज़ और इंश्योरेंस के बारे में बताकर उनके पैसों को लूटा करता था। साथ ही उसने ऐसे ही एक बार हरजो को भी पैसों को बढ़ाने की लालच देकर लूटा था और तब से ही वो हरजो के सामने नहीं आया। अब ये सारी बातें जानने के बाद सियाखिर को बहुत बुरा लगता है। वहीं अब हम रिका को देखते हैं, जो जब अपने घर में बैठकर फजर और बाकी सबके बारे में सोच रही थी, तभी अचानक से वहाँ पर बहुत सारी लड़कियाँ हाथ में फजर की फ़ोटो लेकर पहुँच जाती है, जो देखकर रिखा भी समझ जाती है कि असल में फजर ने बाहर कितनी सारी लड़कियों को धोखा दिया हुआ था और इस बात के पता चलने के बाद उसके आंसू अब रुकने के नाम नहीं लेते। खैर, अब नरक में हम टियास को भी देख पाते हैं, जिसको अभी किसी भी तरह की सज़ा नहीं मिल रही थी। वो बस अपने भाइयों को सज़ा लेते हुए देख रही थी और जल्लादों को रोकने की कोशिश कर रही थी, लेकिन कोई भी उसकी बात को नहीं सुनता। ये देखकर टिया ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। साथ ही उससे अब ये सब नहीं देखा जा रहा होता, इसीलिए वो वहाँ से भाग जाती है। लेकिन अब उसके सामने अजेजा की आत्मा आ गई थी, जिसको भी वहाँ पर सज़ा दी जा रही थी। तब हम देख पाते हैं कि अजेजा के सामने वही लड़की बार बार सुसाइड कर रही थी, जिसके फ्यूनरल में रात में सियाखिर और रिका गए थे। और तब जाकर तियास को पता चलता है कि असल में अजीज़ा उस लड़की को स्कूल में बहुत ज़्यादा परेशान करा करती थी। साथ ही वो उसको बहुत मारती भी थी, जिसके चलते ही उस लड़की ने अपनी जीने की उम्मीद को छोड़कर मरने का फैसला किया था। तब अजीज़ा बार बार उस लड़की से ऐसे करने को मना करती है, लेकिन वो लड़की बस बार बार उसके सामने सुसाइड कर रही थी। तभी वहाँ पर एक और जल्लाद आता है और अब वो अजीज़ा के हाथ को बार बार काटने लगता है, जो सच में बहुत ज़्यादा ही डिस्टर्बिंग सीन था। साथ ही अब अजीज़ा भी बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी। तब हम उन तीनों जल्लादों को देखते हैं जो सैले, फजर और अजीज़ा को सज़ा दे रहे थे। वो उन तीनों को पकड़कर वहाँ पर से एक साथ लाकर फेंक देते हैं।
जो देखकर तब तियास भी उनके पीछे जाती है। वहाँ पर हम एक और जल्लाद को देख पाते हैं जो अभी कुछ नहीं कर रहा था, और अब उन तीनों को साथ में लाने के बाद वो लोग उन्हें वापस से सज़ा देना चालू कर देते हैं। तभी वहाँ टियास पहुँच जाती है, जो वापस से उन्हें रोकने की कोशिश कर रही थी। तब वो उन जल्लादों के पास जाकर उनके हुड को उतार देती है और तब जाकर उसे पता चलता है कि असल में नर्क में कोई और नहीं बल्कि हम खुद ही खुद को टॉर्चर करते हैं। मतलब अब तक सैले, अजीज़ा और फजर खुद अपने आप को ही नर्क में टॉर्चर कर रहे थे। साथ ही वहाँ पर हम उस चौथे जल्लाद को भी देख पाते हैं जो कि असल में खुद टियास थी, पर टियास खुद को टॉर्चर नहीं कर रही थी। ऐसा इसीलिए था क्योंकि उसने जानबूझकर कुछ भी नहीं किया था। साथ ही अगर उससे कोई भी गलती हो जाती थी तो भी वो उसके लिए गिल्टी फील करती थी और उस गलत को सुधारती भी थी, इसीलिए उसका जल्लाद उसको टॉर्चर नहीं कर रहा था। पर क्योंकि अब टियास भी समझ गई थी कि उसे उसके भाई बहनों को उनकी ही हाल पर छोड़ना पड़ेगा, इसीलिए वो भी इजाज़त लेकर नरक से बाहर चली जाती है, जहां अब उसकी आंख हॉस्पिटल में खुलती है और हम देख पाते हैं कि टियास बहुत ज़्यादा डरी हुई थी, पर उसने डिसाइड कर लिया था कि वो ज़िंदगी में कभी भी किसी भी गलत काम को नहीं करेगी। वही हम सियाखिर को देख पाते हैं, जिसे अब उसकी चौथी बेटी अजीज़ा की भी डेड बॉडी गांव से दूर मिल गई थी, इसीलिए अब वो उसको भी लेकर आ जाता है। तब वहाँ से सीन कुछ समय आगे आती है, जहाँ हम देख पाते हैं कि रिका, सियाखिर और टियास तीनों ही अपने सैले, अजीज़ा और फजर की खबर के पास आए और जहाँ पर प्रे करने के बाद वो उनको जल्दी से जल्दी स्वर्ग में जाने को बोलते हैं और वहाँ से प्रे करते हुए निकल जाते हैं, जिसके साथ ही ये मूवी भी यहीं पर ख़त्म होती है।